हरे कृष्णा एवरीवन, ये है CHAMBAL RIVER सिस्टम। तो क्या करना है अपने को, लाइक करना है, पहले VIDEO को शेयर कर देना है साथ में, और VIDEO को पूरा देखने का कोशिश करना है पूरा। CHAMBAL RIVER सिस्टम चलते हैं। ये उम्मीद करते हैं कि ये VIDEO आपके पास कब दिख रहा होगा, तो अभी सितंबर चल रहा है ना, हाँ सितंबर चल रहा है, तो सितंबर के लास्ट में या अक्टूबर के इनिशियल दस और पंद्रह दिन के आसपास देख, देखने को मिलेगा। अभी तो सितंबर आज छः सितंबर है, मतलब एक महीना बाद आज से देखने के लिए मिलेगा। तो इतना पहले क्यों रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो कर दे रहे हैं अब, ठीक है ना। CHAMBAL RIVER अपने को तो लाइव चलाना नहीं है। हाँ उसके बीच में एक एक दो दिन का गैप छोड़ा हुआ है, मतलब जो भी VIDEO मुझे उस समय रिसेंट लगेगा तो उस गैप वाले दिन में भी डाल दूंगा या फिर दिन में भी डाल दूंगा वापस, क्या दिक्कत है। मैं रहूँ या ना रहूँ ये VIDEO रहना चाहिए, you know मजाक है, देश रहना चाहिए। CHAMBAL RIVER सिस्टम से शुरू करते हैं, ठीक है। हेडिंग डालिए CHAMBAL RIVER। Chambal rises in the highlands of Janapav hills. ये जनापाव से शुरुआत होता है, जो पहले का VIDEO देख रखा है उसको जनापाव तो जनापाव जैसा याद हो गया होगा। ये रेंज कौन सा है, तो विंध्यन रेंज है, सतपुड़ा से शुरू हो नहीं सकता है। शुरू होता है जनापाव से, फ्लो करता है मालवा प्लेट्यू से। मालवा प्लेट्यू के बारे में जानना है तो पीछे प्लेट्यू का VIDEO देखें। CHAMBAL RIVER यमुना को ज्वाइन करता है। किसको ज्वाइन करता है? यमुना को ज्वाइन करता है, मतलब ये ट्रिब्यूटरी है यमुना की। कहाँ पे ज्वाइन करता है, तो इटावा डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश में। इटावा डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे है? इटावा डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश में। CHAMBAL RIVER यमुना को इटावा डिस्ट्रिक्ट के उत्तर प्रदेश में ज्वाइन करता है। क्या आगरा के ऊपर ज्वाइन करता है? नहीं, आगरा के दक्षिण में ज्वाइन करता है। River flows much below its bank due to severe erosion. अब जितना इसका किनारा है, जो किनारा है उसका बैंक्स, बैंक्स मतलब होता है नदी का किनारा, जैसे नदी का किनारा हो गया ऐसे ऐसे बनता है नदी, ऐसे इस किनारे से काफ़ी नीचे बहता है। क्यों? क्योंकि इरोजन बहुत करता है, कटाव बहुत करता है और पुअर रेनफॉल होता है। एंड नंबरस डीप रवाइंस बने हुए हैं। रवाइंस क्या होता है? रवाइंस, रवाइंस, रवाइंस बताएंगे। रवाइंस एकदम वैली जैसा, घाटी जैसा होता है। बारिश हो रही है क्या बाहर? ठीक है, नहीं हो रही है। Have been formed in the Chambal valley, जो कि चंबल की घाटियों में जो रवाइंस बना हुआ है उसी से ये चम, चंबल बहता है। और क्योंकि डिवाइडिंग राइज, अब इसके कारण क्या होता है कि ये क्या करता है कि बैडलैंड टोपोग्राफी बनाता है, ठीक है। चंबल का जो वैली है ये बैडलैंड टोपोग्राफी बनाता है। बैडलैंड टोपोग्राफी क्या है, आराम से बनाएंगे, बताएंगे। बैडलैंड टोपोग्राफी बहुत सारे लैंड के फॉर्म होते हैं ना, उन सब लैंड्स में बैडलैंड्स एक भूमि का प्रकार है जो कि किसी भी काम का नहीं है, वो महाफालतू लैंड का प्रकार है। अब बैडलैंड तो फिर पढ़ना क्यों है, फालतू है तो इसीलिए कि बाकी और लैंड बैडलैंड ना बन जाए। अच्छा, मतलब बैडलैंड से दिक्कत हो जाता है क्या? हाँ, एग्रीकल्चर नहीं होता उस पर। ओके, एरिड है, एरिड लैंड फॉर्म समझ में आता है जिसमें पानी वानी ना हो, सूखा हुआ।
ठीक है, वो सब बात। यमुना 1300 किलोमीटर पे आकर के जब चंबल, अ, गंगा से मिल रही थी तो चंबल कितना सौ किलोमीटर चल करके यमुना से मिल जाएगी? 1000 किलोमीटर। तो 1000 किलोमीटर चल करके आती है, यमुना से मिल जाती है। अब कुछ कुछ बांध है चंबल पे। चंबल पे बांध है क्या? हाँ, चंबल पे कुछ कुछ बांध है। कहाँ पे है? चंबल पे है क्या? हाँ जी, चंबल पे कुछ कुछ बांध है। तो बताइए कौन सा है? Gandhi Sagar dam, the first and the fourth dam built on the Chambal river. पहला है और 4 डैम्स नदी पर बने हुए हैं। Located on the Rajasthan and Madhya Pradesh border, मतलब ये र-, मध्य प्रदेश का बॉर्डर है और यहाँ पे लोकेटेड हुआ है। दूसरा है राणा प्रताप, अ, नहीं, अंदर अंदर अंदर, राणा प्रताप सागर डैम। पहला है गांधी सागर डैम, दूसरा है राणा प्रताप सागर डैम। अब ये डैम है 52 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम्स में है गंगा सागर डैम, ठीक है, चंबल रिवर पे है, in Chittorgarh district of Rajasthan. जिले का नाम क्या है? चित्तौड़गढ़। और चित्तौड़गढ़ में कौन सा डैम है? तो Rana Pratap Sagar dam. Okay okay, पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया। Jawahar Sagar dam is the third dam, is the third dam, is the third dam in the series of Chambal valley project. अब चंबल वैली प्रोजेक्ट के तीसरा सीरीज में तीसरा डैम है ये। Located 29 kilometre upstream of Kota city and 26 kilometre downstream of Rana Pratap Sagar dam. मतलब कोटा से के अपस्ट्रीम में कितना है? कोटा से अपस्ट्रीम में। अब अप डाउन स्ट्रीम ये हुआ तो अपस्ट्रीम ऊपर ही हुआ। और राणा प्रताप सागर के डाउन स्ट्रीम में है, मतलब राणा प्रताप सागर यहाँ है और कोटा यहाँ है और इसके डाउन स्ट्रीम में है और इसके अपस्ट्रीम में, मतलब कुछ यहाँ पे है। इसका नाम है जवाहर सागर डैम। मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि ये राजस्थान में है? हाँ, राजस्थान में है। ओके ओके, नाउ फोर, चौथा क्या है? कोटा बैराज, ये कोटा में ही है और ये चौथा है, fourth in the series of Chambal valley project, 0.8 kilometre upstream of Kota city. जहाँ कोटा सिटी है ना उसके लगभग 1 किलोमीटर ऊपर है, अपस्ट्रीम में है, अपस्ट्रीम में। तो इसका क्या करना है? कुछ करना नहीं है, इसको एक बार वापस देखते हैं और इसको उसके बाद आपको नोट डाउन करना है। कह रहा है कि जनापा हिल से विंध्या रेंज से निकल के आती है, माल्या प्लेटू के ऊपर चलती है, इटावा डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में यमुना को ज्वाइन करती है। ये बैडलैंड टोपोग्राफी का एक एग्जाम्पल है। इसमें कुछ डैम है, एक का नाम है गांधी सागर, एक का नाम है राणा प्रताप, एक का नाम है जवाहर सागर, एक का नाम है कोटा बैराज। गांधी सागर, राणा प्रताप, जवाहर सागर, कोटा बैराज। गांधी सागर, राणा प्रताप, गांधी सागर, राणा प्रताप, जवाहर एंड, uh, कोटा। गांधी राणा जवाहर कोटा, गांधी राणा जवाहर कोटा, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर एंड कोटा बैराज। तो ये चार डैम है।
ओके, तो ये हुआ चंबल नदी। हाँ, ये हुआ चंबल नदी। अब कुछ और नदियाँ हैं, एक का नाम है बनास, सिंध, बेतवा, केन। अब बनास को हम इसी में देख लेते हैं, बाकी सिंध, बेतवा, केन को दूसरे VIDEO में देखेंगे। तो Banas is the tributary of Chambal. अरे इसीलिए तो आप इसी में देख रहे हैं क्योंकि चंबल का ही ट्रिब्यूटरी है। Okay, it originate in the southern part of Aravalli range. Aravalli ऐसे है और यहाँ से बनास शुरू होकर के चंबल में आकर के मिल जाती है। कोटा को पार कर जाती है, कोटा इधर ही है, कोटा का आर पार जाकर के ज्वाइन करती है। It join Chambal in Rajasthan. कहाँ ज्वाइन करते हैं? राजस्थान में और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे नियर सवाई माधोपुर। अब ये सवाई माधोपुर क्या है? तो एक जिला है सवाई माधोपुर, ठीक है। सो ये हुआ BANAS RIVER का एंड और CHAMBAL RIVER का और BANAS RIVER का एंड। अब हम देखते हैं अगले सिंध बेतवा केन। अब सिंध बेतवा केन देखने के लिए हमें अगले VIDEO का इंतज़ार करना पड़ेगा। इसके पहले इसको लाइक करना है, VIDEO को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना है। और बोले thank you, Hare Krishna. Okay, thank you, Hare Krishna.